तो हमने अब तक निचले स्तर के जंतुओं के बारे में पढ़ लिया है, जिसमें आखिरी में हमने पढ़े नोटोकॉर्ड विहीन फाइलम एकाइनोडर्मेटा के जंतु। अब हम पढ़ेंगे उचले स्तर के नोटोकॉर्ड युक्त जीवों के बारे में, यानी कि फाइलम कॉर्डेटा के वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन के बारे में। अब फाइलम कॉर्डेटा को दो प्रकार के उपफाइलम में बांट दिया गया, जिसमें थे प्रोटोकॉर्डेट्स तथा वर्टिब्रेट्स, जिसको हम कशेरुकी कहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं सब फाइलम प्रोटोकॉर्डेटा से। अब हम अगर प्रोटोकॉर्डेट्स की बात करें तो ये वो जंतु बने जिन्होंने आजकल के विकसित जंतुओं को एक आधार दिया, क्योंकि इनके पास एक खास विशेषता थी जो था नोटोकॉर्ड की उपस्थिति, पर यह सिर्फ जीवन की कुछ अवस्थाओं पर होती है। ये नोटोकॉर्ड एक लंबा रॉड जैसा आधार है जो इनके पीठ में होता है और ये तंत्रिका ऊतकों को आहार नाल से अलग रखता है, जिससे पेशियां आसानी से आपस में जुड़ जाती हैं। और इनके कुछ गुणों की बात करें तो ये द्विपार्श्व सममिति के होते हैं और त्रिकोरक होते हैं और इनके शरीर में देह गुहा उपस्थित होता है, यानी कि इनके शरीर में अंग रखने की जगह होती है। ये ज्यादातर समुद्री होते हैं, जिसके कुछ उदाहरण हैं बेलेनाग्लोसिस, हर्डमेनिया और एम्फियोक्सस। वीडियो को रोकें और इसे अपनी कॉपी में लिख लें। तो हमने पिछली वीडियो में सब फाइलम प्रोटोकॉर्डेटा की बात करी थी। अब हम बात करेंगे सबसे ज्यादा विकसित उपफाइलम यानी कशेरुकी की। हमारा अगला उपफाइलम है वर्टिब्रेटा यानी कि कशेरुकी। इनका सबसे खास गुण है इनका मेरुदंड, जिसको हम वर्टिब्रल कॉलम भी कहते हैं, और इनका अंत कंकाल, जिसके कारण इनकी पेशियों का जुड़ाव बाकी जंतुओं के मुकाबले बहुत अलग और सटीक होता है। अगर इनके गुणों की बात करें तो यह द्विपार्श्व सममिति होते हैं, त्रिकोरक होते हैं, इनकी शरीर में देह गुहा होता है, शरीर विखंडित होता है जैसे कि सर अलग, पेट अलग आदि। जीवन की पूर्व अवस्थाओं में नोटोकॉर्ड होती है और इनके पास युग्मित क्लोम थैली होती है। इन गुणों को अपनी कॉपी में लिख लीजिए। अब जो हमने कशेरुकी या वर्टिब्रेट्स के क्लासेस को वीडियो में देखा था, अब एक-एक करके उनकी चर्चा हम आगे करेंगे।